तो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों कैसे आप मैं आनन सिंग स्वागत करता हूं आपका आपके अपने परिवार तार्गेट अभी पर चलिए रोज रोज वही गलती नहीं होनी चाहिए वर्दी के विना क्या है जीवन में वर्दी बहुत जरूरी है तो चलिए शुरुवात करते आज की बहुत प्यारी क्लास को इस बहुत ही प्यारी सांदार जांदा जबर्दस्त और जिंदाबाद वाली क्लास को आतकवादी नगरी जेपूर से प्रणाम अरे भाई केसे आतकवादी नगरी बता रहे हो जेपूर को जेपूर तो बड़ी ब क्लास यह आप लोगों की जिम्मेदारी है यह आप लोगों की जिम्मेदारी है कि चलिए पहले एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए शेर कर दीजिए फास्ट क्विक कि बिना समय गवाए हम बात करेंगे दिक्षा पोर्टल एक्ट के बारे में बात कर रहे थी बिटा जी ठीक है तो दिक्षा पोर्टल दो हजार सत्रा किसके द्वारा एंसी ए आर्टी जो शिक्षक पशिक्षन है शिक्षकों के लिए बनाई गई है और ज्यान साजा करने के लिए डिजिटल बुनियादी धाचा के रूप में इसे प्रियोग लिया गया है सर एसेश्टी का कोर्स क्रेस कोर्स क्या है ठीक है वही चल रहा है बिटाजी वही चल रहा है आप जिंदा मत करिए एक बार ठीकिस्सा के छित्र में नोबल पुरुषकार दो जार तेवी से किसे सम्मानित किया गया हम इसके साथ के साथ आंसवर लेते चलेंगे बिटाजी तो आपको पता होना चीए चिकिस्सा के छित्र का जो नोबल पुरुषकार है वो केटालिन कारिका और डू विस्मैन को दिया गया है इन दोनू के बारे में हमें बात करनी है स्सेश्टी की क्लास भी चालू करो सर जी अभी आप इसी पर फोकस करिए पूरा पूरा भोतिकी के सेत्र में नोबल पुरुषकार दो हजार 23 में तीन विज्ञानिकों को दिया गया है आज मैं मिश्लेनियस क्यूशंस लेके आया हूं एक तो करन्ट जीके से रिलेटेड क्यूशंस और एक एसी जो एप चलाई गई है जो एसी योजना ही चलाई गई है उनसे संबंदित पर चेत्र में तीन लोगो को नोबल पुरुषकार दिया गया है पीरे आगस्टीन कि फैरेंस। क्रांस और एनी को दीए जाने पुष्णा की गई है यानि कि तीन लोगों को बेटा जी यह पुरुषकार मिला है तीन लोगों अरे बेटा जी अभी इस बारे में बाद में बात करेंगे मोहित यात्रा करमांक बाद में बात करेंगे अगले मुद्देप्राय क्या है यह उनकी शिक्षा और शिक्षक कार्य कर्मों को सरल बनाने के लिए ओनलाइन पोर्टल एंसी इटी नेशनल काउंसलिंग फोर टीचर एजुकेशन लॉंच किया गया है चार साल का एकिक्राइच छिक्सक्षक कादे कर्म है अगर आप से पूछले आप से पूछले मेरे प्यारे बच्चु एंसी टी नेशनल काउंसलिंग फोर टीचर एजुकेशन द्वारा लॉंच किया गया कादे कर्म कौन सा है चार साल का चलिए बढ़ जाई आगे रसाइन के शित्र में नोबल पुरुषकार दो इस बुरुष यह अमरीका के रहने वाले है और बेटाजी एलेक्सी एकी मोव यह रूस के रहने वाले हैं इनको देने की घुसना की गई है मैं सारे प्रश्णू का मिसलेनियस निचोड निकाल कर आप लोगों की बीच में लाया हूं बस आप एक बार जुड़े रहे क्लास से और बड़े इत्मिनान के साथ में आगे तक बड़ा ये कलास को भीटाजी चलिए है लाइक शेर में कमी नहीं आनी चीये को चैँआ extra पी में कि इस में किसे दिया जाने की घुशना की गई एक बताव भी साहित्य के छुत्र का नोबल पुरुसकार जान फोस से ये नार्वे के जो लेखर के इने दिया गया है अर्थ सास्तर के शत्र में नोबल पुरुषकार 2023 अमरिका के बिटाजी गोल्डिन को दिया जाने की घुशना की गई है फ्रियर का भीएड आप लोगों ने किया बहुत बड़ चीजे और सान्ती के चत्र में नोबल पुरुषकार 2023 तो नर्गिस मुहमधी को दिया गया है नर्गिस मुहमधी बहुत मत्तुपूर्ण है ये इरान की रहने वाली है कहां की रहने वाली इरान की और बैटाजी लगात कई वर्षू से कहा है यह जेल में जीवन वेतित कर रही है किसमें जीवन वेतित कर रही है जेल में बैठी हुई है और वहां इनको किसके चित्र में सांती के चित्र में नोबल पुरुसकार से इनको क्या किया गया है सम्मानित किया गया है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बिटा सांदार जानदार जबर्दस्त और जिन्दाबाद चलिए आगे बढ़ते हैं अपना चंद्रियान कारेक्रम बताओ भाई अपना चंद्रियान कारेक्रम 17 अक्तूबर 2023 को लोंच किया गया है शिक्षा मंत्राले द्वारा किसके द्वारा शिक्षा मंत्राले के द्वारा अपना चंद्रियान कारेक्रम जोड़ा गया शिक्षा मंत्राले के द्वारा और मिस चंद्रियान इसकी प्रसनों तरी चलिए आगे बढ़ जाईए काजी रंगा नेशनल पार्क की पहली मैला फील्ड निदेशक के रूप में सोलानी घोस को चुना गया है आपको पता होना चीए काजी रंगा नेशनल पार्क ये मेरे प्यारे बचु असम में है कहां पर है असम समात्र जानवर जिसका और दीने फिंगर्फिंट साइन बन शकता है दीने फिंगर्फिंट से अ Judith अगर आप से पूचले भारत में कौन से जानवर का द्ऑड ने फिंगर्फिंट तयार किया गया है तो बेटा जी एक सींग वाला जो गेंडा है उसका डीने फिंगर smr तैयार किया गया है भारत में इसे भी आप थोड़ा याद रखेंगे चलें आगे बढ़े ठीक है हाँ एक सींग का राइनो बिल्कुल सही कह रहे हो बिटाजी नेक्स्ट 2023 में भारत की पहली यूनिकॉण कंपनी किसे बनाया गया है तो जैपिटो कौन है बिटाजी जैपिटो 2023 की भारत की पहली यूनिकॉण कंपनी चली आगे बढ़िये ओके थीम क्या है इस बार की अंतराष्ट्य शिक्षक दिवस की बेटा जी बताईए आप थीम क्या है अंतराष्ट्य शिक्षा दिवस की थीम क्या है लोगु में निवेश करे शिक्षा को प्रात्मिक्ता दे और 24 जनवरी दो जाट एविस को पाचवा पाचवा थीम के लोग बेटा जी बाद में बात करेंगे इनको नोबल क्यों दिया गया है ये भी विशे है बाद में बात करेंगे किस राज्ये की सरकार ने पद्म पुरुषकार प्राप्त करने वाले विक्तियों को एक हजार रुपे मासिक पैंसन देने की घूषना की है कौन सी सरकार ने के लोगों को जो नोबल पुरुषकार विजेता है हाँ जी पद्म पुरुषकार के जो प्राप्त करने वाले लोग है उनको कितना एक हजार रुपे मासिक देने की क्या की गई है घूशना तो हर्याना सरकार ने की है अब आप मुझे बता दो इस बार कुल पद्म पुरुषकार जीतने वाले लोगों की संक्या कितनी है कुल पद्म पुरुषकार जीतने वाले लोगों की संक्या कितनी है जल्दी से जवाब देदीजिए बहुत बढ़िया बहुत सांदार जानदार जबर्दस्त डिविजन किर्केटर अब दी इयर सम्मान जीतने वाली पहली भारतिय मैला खिलाडी कोन बनी है बतादो भई कान है तो आपको पता होना चीह कौन है हर्मन प्रीत कोर कौन सी कोड है किंग अग्यात सउगु का डिनी डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्यES Trumpoy यानि कि एसे लावारिस सव जिनका कोई मालिक नहीं है उनका DNA डेटाबेस बनाने वाला कोन है तो कोन है भई क्या जवाब रहेगा आप लोगों का बहुत बढ़िया सांदार जांदार जबर्दस्त और जिन्दाबाद तो हिमाचल प्रदेश बेटाजी एक एसा राज्ये है जिसने क्या किया है DNA डेटाबेस बना है अज्यात सवू का और फिर उनको DNA डेटाबेस तयार करेगा उसके आधार पर जिस किसी भी community से वो बिलोंग करते उनका उसी तरीके से अंतिम संसकार किया जाएगा 300 बार पहुंचाने की जिम्मेदारी है आज की क्लास में कमी नहीं रहनी चीए मैं फिर कह रहा हूँ लाइक करने वाले बच्चे देखलो अभी तक भी लाइक नहीं कर पाए है अभी तक जलोड़ी से का अगले बिंदू पे आईए रास्ट्रिय मुल्यांकंचन केंदरा राश्ट्रे मुल्यांकंचन केंदरा इस तुन्म निती जो ट्वंटे ट्वंटी के तहत बेटा जी एक है परक क्या है परक परक का याद रखना परक यह रहा परक क्या है समग्र विकास के लिए प्रदर्शन मुल्यंकन शमिक्षा और ज्ञान का विश्लेशन समग्र विकास के लिए मेरे प्यारे बच्चु इस चीज को याद रख लेना परक परक का राष्टे सिक्सन रिक्ति 2020 राष्ट चले अगले मुद्धे पर आते हैं सो प्रतिसत इथेलान से चलने वाली दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक कि फ्लेक्स फ्यूल कार एंपीवी किसने लॉंच की तोईटा इनोवा एंपीवी किसने लॉंच की यह बहुत अच्छा क्यूशन बन जाता है यह बहुत प्यारा क्यूशन बन जाता है तो चले इसका जवाब लेते हैं नितिन गडगरी साब लें कौनसे गडगरी ने नितिन गडगरी केंद्रिये सडक कर परिवयन सडक वय परिवयन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडगरी नितिन गडगरी ने पूरे भारत में बलार्ज स्केल पर सडकू पर काम किया ये पूरू में भारतिये जनता पार्टी के राश्ट्रिये अध्यक्ष भी रह चुके हैं राश्ट्रिये अध्यक्ष भी रह चुके हैं नितिन गडगरी चलिए अगला बिंदू देखते हैं किस राज्जे ने मैजिक राइस याने की चुकवा चावल को जी आई टेग दिया गया है पहली बात तो सर ये जी आई टेग कितने वर्षू के लिए दिया जाता है तो मेरे प्यारे बच्चु जी आई जो टेग है ये दस वर्षू के लिए दिया जाता है और ये जी आई टेग वर्ष उननीस सो नन्याणमे में इस्वी से आरम किया गया है और आप से पूचा है कि चोकवा चावल है वो असम के है और इनको क्या दिया गया है जी आई टेग दिया गया वोईस स्लो है अब बेटाजी वोईस तो इससे ज्यादा तो क्या रहेगी फिर भी मैं बुलाता हूँ एक बार अगर वोईस में कुछ परिवर्थन हो पाए तो करवाता हूँ दस येर के लिए दिया जाता है जी है ठीक चलो साब बढ़ी आगे लो भाई श्वेम एक योजना है जिसके बारे में कल भी मैंने आपको थोड़ा बहुत बताया था उसका उद्दिश्य क्या है व्यापक खुले ओनलाइन शिक्ष्ण पाठ्यक्रम ठीक है यानि कि आपका और गुणवत्ता फिर आप बताईए शिक्षा मंत्राले मेरे प्यारे बच्चु ए आई सी टी आई और ये MSK सयोग से इसे आरम किया गया है बेटा तेरे सारे प्रसनों को ना एक काम कर मोहित यात्रा कमपनी सारे प्रसन मुझे comment box में छोड़ deconst मैं सारे प्रसनों को निप्टा लूँगा जैसे ही मुझे समय मिलेगा तेरे जितने भी प्रसन है सब को निप्टा लूँगा बेटाजी पर अभी पहले पूरा फोकस रख जो पढ़ाया जा रहा उस पे बाद में ध्यान दे लेना ओके हाँ एक दम से सब ठीक है लो साब अब धीरे धीरे जो समय बदल रहा है और लोग अपनी जो छेत्रिय भासा है अयोध्या वाले असम अयोध्या वाले असम कैसे भाई उस पर लोग जदा आ रहे हैं तो इसका सही जवाब है केरल हाई कोट तो केरल हाई कोट ने ऐसा नेने लिया है किसने नेने लिया है केरल हाई कोट के द्वारा ये नेने लिया गया है चलिए नेक्स्ट भारत का पहला राष्ट्रिये मेट्रो रेल ग्यान केंडर कहां बनाया जाएगा भारत का पहला मैं एक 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 बिंदू को इस तरीके से किलियर करने की कोशिश कर रहा हूँ चलिए तो यह आपका नई दिल्ली इसमें सही जवाब है बेटा आप लोग के जो एक बात बताओ जब चलतीवी क्लास में एक साथ नजाने कितने मैसेज निकलते हैं तो ऐसी स्थिम अगर आप चाहोगे तो भी मैं आपको इन चीजों के जवाब नहीं दे पाऊंगा बेटा जी तो मेरी बात को थोड़ा समझिए चलिए आगे बढ़ जाते हैं यहां से हम और एक ओनलाइन का शिक्सा का कार्यकरम है पहल इसके बारे में चर्चा करते हैं ओनलाइन शिक्सा कार्यकरम पहल देखेए अभी इनी मैसे परसंद बनने की संभाव ना रहेगी तो पहल किस राज्य में लौंच किया गया है तो मेरे प्यारे बच्चु यूपी के द्वारा ल कोई बात नहीं अपनी जिग्यासा को अभी थोड़े दिनों के लिए रखो बेटाजी अपने पास में तो क्या है ये ग्रामीन चात्रूं के लिए निशूल्क ओनलाइन शिक्षा कार्येक्रम गनित और विज्ञान कानपूर की साहिता से बेटाजी गनित और विज्ञान के च साहित में ले रहा हूं तो अगले प्रसंद की और बढ़िये और जबाब दीजी आप मुझे ग्रह मंत्री अमित साहा ने किस राज्य में किभूतु गाउं में वाइब्रेट विलेज प्रोग्राम की सुरुवात की है क्या है किभूतु गाउं हाँ देखो बेटा पहले हम हमारे अरुनाचल प्रदेश के जो गाउं थे उनके लिए एक सब्द का परियोग करते थे भारत का अंतिम गाउं लेकिन अब उनके लिए हमने एक नया सब्द परियोग में लाना सुरू कर दिया है भारत का पर्थम गाउं अब हम क्या बोलने लग गए हैं भारत का प्रथम गाउं तो इन दोनु में तोड़ा फर्क रहेगा इन में तोड़ा क्या रहेगा फर्क रहेगा अंतिम गाउं और पहले गाउं में फर्क रहेगा ठीक है सबस्थ तो चलिए आगे बढ़ते यहां से तो इसका जवाब है अरुनाचल परदेश को हम कहते हैं यहां पर सबसे पहले सबसे पहले वर सूरिया दे वे शूर्यास्थ होता है तो भारत में सबसे पहले सूरिया दे और सूरियस्त का होता है तो विटा जी जो किबूतू गाउं है यह भारत का पर्थम गाउंगे भारत का पर्थम जाब इनको अंतिम गाउँ प्रधेश इसका सही जवाब क्या है अरुनाचल परदेश चलिये तो अब कदम बढ़ाते आगे अगला बिंदू देखते हैं ग्रहय मंत्री अमित साने साथ अप्रेल 2023 को अर्णाचल प्रदेश के किहूदू गाउं में वाइब्रेट विलेज प्रोग्राम की सुरुवात की इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है आप मुझे बताईए इस कार्यक्रम का उद्देश्य ग्रामिन छेत्रु में शमग्र विकास करना और उनमें स्वावलंबी और सम्रद समुदायू में बदलना है इनका बेटाजी उद्देश्य इस तरीके से रहने वाला है चलिए आपका और कोई भी क्वेरीज हो तो मुझे साथ के साथ बताते चले आगे बढ़े यहां से किवुतु गाव किवुतु गाव अरनाचल परदेश की में चीन सीमा पर है ल ए सी से सठा हुआ है वेरी इंपोर्टेंट चीज है थोड़ा सा यहां पर में कंसेप्ट है उसको किलियर कर देता हूं बेटाजी ताकि आप लोगों के जहन में कोई भी बात रहे नहीं इस तर अधर यह आपके एक जगह है जिसे कहते है अफगानिस्तान क्या है अफगानिस्तान मेरे प्यारे बच्चू यहां पर आपके लगा हुआ है पाकिस्तान और इस जगह से आपके यहां पर यह पहले तिब्बत था उसकी जगह क्या आ गया है यह आपका चीन आ गया है तो कैसे अगर मैं बात करूँ तो इस वाली जगर पर किसने कब जा कर रखा है तो यह आपका बेटा जी अक्षाई चीन कि अक्षाई चीन तीन चार तरीके की चीजे याद रख लेना अगर आप से कोई प्रसण पूछे अगर आप मेक मोहन रेखा क्या कहते हैं मेक मोहन रेखा अगर आपसे कोई पूछे भारत पाकिस्तान की सीमा को कहते हैं हम रेड किलिप रेखा रेड किलिप रेखा भारत और अफगानिस्तान की सीमा कहलाती है बेटा जी डूरंड रेखा डूरंड रेखा अब आप से प्रसंद पूछ लिया जाए ये जो P.O.K. पार्क उकुपाइड कश्मीर और हमारा जो भारत है यहाँ पर जो ये लाइन बनी हुए इसे कहते हैं बेटा जी L.O.C लाइन ओप कंट्रोल इसे हम क्या कहते हैं लाइन ओप कंट्रोल तो कौन सी है भारत और P.O.K. के मद्दे क्या है L.O.C और बेटा जी ये जो अकसाई चीन और भारत के बीच में एक सीमा बनी उसे कहते हैं L.A.C लाइन ओप एक्च्वल कंट्रोल इन दोनु चीज़ों में आप थोड़ा ध्यान रखेंगे लाइन ओप कंट्रोल और लाइन ओप एक्च्वल कंट्रोल दोनु अलग और मैक मोहनरे का भारत चीन L.A.C लाइन ओप एक्च्वल कंट्रोल भारत और अकसाई चीन के बीच और P.O.K. और भारत के बीच में L.O.C लाइन ओप कंट्रोल ठीक है यह वही P.O.K है बेटा जी थोड़ा सा और मैं यहां पर बता देता हूं इस P.O.K के अंदर यहां पर कारा कोरम परवत स्रेणी है कारा कोरम परवत स्रेणी और याद रखना बेटा जी इस कारा कोरम परवत स्रेणी पर केटू केटू परवत चोटी स्थित और यह जो केटू हो ना विश्व की दूसरी विश्व की बेटा जी दूसरी सबसे उची परवत चोटी है जो P.O.K के अंदर स्थित है और भारत की सबसे उची चोटी केटू है और भारत में स्थित पूछ ले तो फिर लिख देना बेटा जी कंचन जंगा कंचन जंगा भारत में स्थित पूछ ले तो लिख देना कंचन जंगा तो इस LAC Line of Axle Control से सठा हुआ है ठीक है यह है भारत का सबसे पूर्वी गाउं है इस गाउं को सूर्योदे की भूमी के नाम से जाना जाता है तो यह भारत का प्रथम गाउं कहा गया अब क्या कहते हैं इसको भारत का प्रथम गाउं पहले अंतिम गाउं कहते थे अब प्रथम गाउं कहने लग गए तो इस तरीके की चीजे याद रखना अब मुझे आप बत जानते हैं चलो आपको और मोबाइल एप्लिकेशन जो आपके सामने है इसे जरूर जरूर किसी भी क्या करना है आपके मोबाइल में सुष्वबित करना है क्योंकि इसी के माध्यम से आप बहुत सारी जानकार्या प्राप्त कर सकेंगे एक्जाम जेसे जेसे नजदीक आता जा रहा है टार्गेट अभी परिवार में आपके लिए अपने अनुभवी शिक्षकों को खुले रूप से मेदान में उतार दिया है क्रेस कोर्स के तोर पर चीजे लेकर आ रहे हैं आज कम से कम 3-4 तरीके के टोपिकू को मिक्स करके में लेके आया हूँ इसी तरीके से आगे जितने भी सिक्षक अब क्लासेज लेंगे वो अपना अपना हुनर इस बीस दिन में दिखाने के लिए लगे पड़े है अब पारे में आपकी में गेंद है भाई आप इसको कितना यूटिलाइज कर पाते हैं, आप कितना इसमें से निचोड निकाल पाते हैं, ये आप पर निर्वर करता है तो ठीक है, एक तो लाइक सेयर में बहुत कमी है आज की क्लास में, इसे बढ़ा दीजिये जल्दी से तो अखिल भारतिये शिक्षा समागम पहली बात आपसे पुछेगा, अखिल भारतिये शिक्षा समागम का आयोजन कहां किया गया है? तो इस अखिल भारतिये शिक्षा समागम का आयोजन नई दिल्ली के अंदर किया गया और पीम, नरेंद्र मोधी के द्वारा अगर आपसे पूछले, NEP की वर्च 2020 की वर्च गाठ पर, तो NEP क्या है? NEP क्या है? राष्ट्य शिक्षा निती? तो थोड़ा देख लीजे बेटा जी राष्ट्य शिक्षा निती तो पहली राष्ट्य शिक्षा निती कब बनाए गई? पहले आप बताईए पर्थम फिर बताईए आप मुझे दित्तिये और फिर बता दीजे आप मुझे तीश दिये हाज बताओ बई अब यह 3 उमय कहीं बार आपको पढ़ा चुका ऑँब तो पर्थम धित्य और तित्य ओर तित्य राष्ट्य शिक्षा निती कब आयूजित की गई? जल्दी जल्दी जवाब दिया आपने बहुत अच्छा बेटा जी, 1968, 1986 और 2020, अब इन में से प्रसन पूछे जा सकते हैं, कितने वर्सु बाद में ये सिक्सा निती लाई गई, इस तरीके के अलग-अलग टाइप से आपके लिए प्रसन बन जाएंगे, ठीक है, सवास बेटा सवास, बहुत बढ़िया, सांदार, नितू, बीना, अर्पना, महराज, वीके, तिनू, साक्षी, अउदेश, निशा, के अम, जोती, महेंद्रा, बहुत बढ़िया, बहुत सांदार, मजा आगया भई, क्लास का आज, चलिए तो आगे बढ़ जाते हैं, विश्व, प्रेश, स्वत प्रेश, सुचकांक, 2023 में भारत की रेंकिंग क्या है, बताव बए, और प्रेश की स्वतनतरता, कौन से आर्टिकल में, आर्टिकल 19-1 के अंदर, जब हम 19 में जाते हैं, तो जाकर देखते हैं, आपको प्रेश की स्वतनतरता दिखाई देती है, ठीक है, स्वतनतरता की अध प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में 34 येर बाद हाँ वो बेटा जी बिल्कुल सही है 34 वर्सु के बाद में है नेशनल एजुकेशन पॉलिस बिल्कुल सही जवाब तो प्रेस की सुवतंतरता अगर हम सुवतंतरता के बारे में बात करें तो आर्टिकल 19-1 के अंदर हम यहां पर पाते हैं और हम कितने पिछड़े हुए है 161 नंबर पर और टॉप पर कौन है नार्वे क्या इस्थिती रही होगी अब आप मुझे बता दीजिए क्या हम इस और आधी देते हैं कि चलें है हा बिलकुल और इस नार्वे को बिलकुन लिकाता हूं इस नार्वे को कहा जाता है तो मध्यम रात्री में स्योंध्य का सिसमार्व को कहा जता है मद्यम रात्री में सूर्योदे के देश के नाम से नार्यों जानी जाती है नेक्स प्याद हो कि वर्ल्ड हैपिनेस इंडेक्स दोजार तेवीस में अनुसार दुनिया का सबसे कुसाल देश कौन सा है बहुत बड़िया बेटा जी आरोप कहां लगा रहे हैं हम बईया हम तो पूछ रहे हैं आपसे कि सुभास गोदारा जी हम तो पूछ रहे हैं बेटा जी हम क्या स्वतन्त रहे क्या जब इंडेक्स में हम इतने पिछड़े हुए स्थान पे हैं तो इसलिए पूछ रहे हैं फिल्लेंड है आपको पता है बिटा happiness index देख लो आप किसी भी तरीके का index देख लो यह फिल्लेंड, नार्वे, आयलेंड, स्विटेजर लेंड यही वो देश है जो इसमें अग्रिम पंगती में खड़े मिलते हैं हम भारत वाशी पता नहीं क्यों इसमें पिछड जाते हैं औ एक सोचब्बीसवे स्थान पर आगे है और एक सोचब्बीसवे स्थान पाकिस्तान जैसा देश हमसे आगे जा रहे हैं बहुत सारे हमारे पडोसी देश हमसे क्या हो रहे हैं आगे जा रहे हैं और फिल्लेंड क्या है फर्स्ट पोजिशन पर बनाया हुआ है अभी भी चलि यह रेंग गलत है पाक की रेंग हम से अच्छी कैसे हो सकती है बिलकुल बेटा यह ठीस तो मेरे दिल में भी उठती है कि पाकिस्तान की रेंग हम से अच्छी कैसे हो गई होनी नहीं चाहिए थी पर क्या करें बाबू क्या करें तुम ही बताओ क्या कर सकते हैं चलिए प्रज्याता किसके बारे में बात कर रहे हैं प्रज्याता गाइड लाइन 2020 वेर इंपोर्टेंट देख लो बिटाजी थोड़े मातुपूर्ण चीज़ें इनको आप याद रखना क्या है यह डिजिटल सिक्सा के लिए है फोड़ डिजिटल एजूकेशन अना अब य मिनिस्ट्री के द्वारा चलाई जा रही है हम कुछ नहीं रहते हैं एक दूसरे को देखकर बिलकुर सही बात कह रहा है भाई तो मेरे प्यारे बच्चु यह यह मिनिस्ट्री ओप एजूकेशन में चलाई जाती है हम जलते हैं हमारे रिष्टे अच्छे नहीं होते हैं एक स्क्रीन टाइम की सीमा ते करे प्री प्राइमेरी चात्र तीस मिनट दिन में बहुत इंपोर्टेंट इससे याद रख लेना प्री प्राइमेरी चात्र तीस मिनट प्रती दिन इससे ज्यादा नहीं होना चीए स्यावास बेटा हां वो में आपको पता यहां हर रिस्ता कर सुनना चाहते हो दोस्ती क्या होती है सुनना चाहते हो अगर सुनना चाहते हो तो यस में जवाब लिकर भेजना इसके बाद फिर जरूर चुनाओंगा आज बहुत प्यारी एक चीज किस भारतिय नेता को वर्ष 2023 में फिजी का सर्वोच सम्मान केमपियनियन ऑफ दी ओडर ऑफ फिजी मिला है मैठ ही को उमनिश कुमार जी तो मुद्दे की बात पर आए तो यहां मुद्दा क्या कहता है फिजी का सर्वोच सम्मान हमारे माननिये नरेंदर मोदी पी-म साब को मिला है अगर पी-म साब अगले कुछ वर्ष और रह गए तो याद रखना भाई एक अलग से किताब आएगी नरेंदर मोदी के सम्मानू की किताब हर जगह पर अच्छा तो सुनिए बेटा जी मेरे द्रश्टी कोण से दोस्ती क्या होती है मैंने दोस्ती के लिए चंद चार लाइने लिखी है थोड़ी सी तुम मिट्टी लेना थोड़ी सी तुम मिट्टी लेना उस मिट्टी के दो दोस्त बनाना एक तुझ जैसा एक मुझ जैसा फिर उन दोनु को फना करना फिर उन दोनु को फना करना फिर वहां से थोड़ी सी तुम मिट्टी लेना उस मिट्टी के फिर दो दोस्त बनाना एक तुझ जेसा एक मुझ जेसा ताकि तुझ में कुछ-कुछ मैं रह जाऊं और मुझ में कुछ-कुछ तू रह जाए ताकि तुझ में कुछ-कुछ मैं रह जाऊं और मुझ में कुछ-कुछ तू रह जाए दोस्ती तो यह है अगर समस्त है तो दोस्ती तो यह है चलिए तो यहां से हम सीधा आगे बढ़ते हैं नरेंदर मोधी साप को यह अवार्ड दिया गया है किसे दिया गया है नरेंदर मोधी साप को यह अवार्ड दिया गया है सावास बेटा क्लास को बिल्कुल लब्रेज कर दो उर्जा से अब आजाओ मोधी जी को और कौन-कौन से सम्मान द किये गए उसके बारे में भी बात करते हैं सब तो बेटा एक बार क्लास को हवा हवाई बना दो मज़ा आ जाना चीए फ्रांस का सर्वोच सम्मान पहली बात तो परसन पूछेगा फ्रांस का सर्वोच सम्मान कौन सा है दीग्रेड क्रॉस ओफ तीजन ओफ ओनर पहली बात फ्रांस का सर्वोच सम्मान पूछ सकता है आप लोगों से बहुत अच्छा धीरज धर्म मित्र और नारी आपत काल परक यही चारी बहुत बढ़ी असांदार और बेटा जी ये पुरुषकार भी ये अवाड भी ये सम्मान भी नरंद्र मोदी को दिया गया है मोदी जी ये सम्मान पाने वाले पहले भारतिय बन गया है यानि कि नरंद्र मोदी फ्रांस का सर्वोच सम्मान पाने वाले पहले भारतिय है तो 400 पार पहुंचाओ भाई अभी रुखना थोड़ी हमें यहां पर रुखना थोड़ी है बेटा जी अब आए ग्रिश आपको पता न ग्रिश ये बिल्कुल दिवालिया हो चुका गे देशू की श्रेणी में था ग्रिश देश्त का सम्मान ग्रेड क्रोस अफ दी ओडर ओफ ओनर फिर आपसे पूछ लेगा निम्न में से एक देखो एक और सम्मान देदेगा एक और देशू के नाम देदेगा सम्मानूं के नाम और देशू के नाम फिर कहेगा इनका मिलान कीजिए राहुल चोधरी बिल्कुल बैटा जी यह आप ही की जिम्मेदारी आप लोग किया गया है चलिए बढ़ताओं में आगे मिश्र का सर्वोच नागरिक सम्मान ओडर ओफ नायल फिर प्रसंद पूछेगा वह आप से मिश्र जिसे आप क्या कहते हो इजिप्ट और इस मिश्र को कहते हैं बैटाजी नील नदी का वर्दान नील नदी का वर्दान के नाम से मिश्र जाना जाता है तो आईए मिश्र का सर्वोच नागरिक सम्मान क्या है ओडर औफ दी नायल पहली बात तो परसन एक तो यहीं से डिजर्व करते हैं और इसलिए इनको इससे सम्मान दिये जाते हैं चलिए मैं आगे बढ़ जाओं चलिए तो मैं आगे बढ़ता हूं और अगला देखता हूं पापुवा न्यू गिनी का सर्वोच नागरिक पुरुषकार पहले बाद तो परसन पूचेगा पापुवा न्यू गिनी का सर्वोच नागरिक पुरुषकार कोन सा है तो आपको याद रखना है याद रह जाएगा ये भी किसे दिया गया है ये भी नहीं वो देश के परदान मंत्री है और जब तक मैं किसी भी पद पर बैठे हुए विक्ति के लिए कोई भी टिपनी नहीं करता हूं अगर देश के परदान मंत्री राहूल गांधी होते तो मैं उनके का वारे में भी टिपनी नहीं करता क्योंकि वो देश के सर्वोच पत के उपर बैठे हुए है परदान मंत्री अपने आप में वास्टिकता में देखिए नाम मात्र का तो राष्ट पती होता है कैसे टीका, टिपनी कर सकते हैं उनके उपर लगाओ आप तो जोर अपने वाले और बताओ बटाजी जो पताउं गंराज्य है पताउं गणराज्य का भी एक सर्वोच संबान है वो भी किसे दिया गया है वो भी नरेंदर मोदी साफ को दिया गया और वह क्या है अबालक अबसे पूछेगा अबालक अवार्ड कहां का है पापाउन गण राज्य का और यह यह किसे दिया गया है नरेंदर profoundी को दिया गया है आँ बहुत पढ़ल एम नरेंदर नोदी को इस कक्सा 3 से 12 के पार्टे करम को संसोधित करने के लिए गणित 19 सदस्षिय अध्यक्ष N.C.E.R.T. पार्टे करम राष्ट्य पार्टे करम और शिक्षन अधिगम सामगरी सिमिती मेक पंथ के नित्रतु में ठीक है मेरे प्यारे बच्चू इसे आप इसी तरीके से याद करेंगे मैंने सोटकर तरीके से पूरी की पूरी चीज़े यहां पर बता दिये सोटकर तरीके से पूरा तो कक्सा 3 से 12 के पार्टे करम को संसोधित करने के लिए ठीक है उन्नीस सदश्य अद्धेक्स एंसी याटी पार्टे करम राष्टे पार्टे करम और शिक्ष्ण सामगरी सिमिती अना मेक पंत की अद्धेक्स था में यह कार्य किया गया है चलूं आगे बढ़ूं बतादो बैतर भी मिस यूनिएस परतियों किता का किताब किसने जीता 2023 बहुत प्यारा सवाल है बहुत सांदा जानदार जबर्दस्त और जिन्दा बात कि आज मोदी जी दुबाई गया है जाने दीजिए भाई उनको छोड़िए उनको जाने दीजिए हम यह हम पढ़ा रहे हैं आप पढ़ते रहिए तो चलिए बैतरवी मिस यूनिवेस्ट परतियों किता 2023 का किताब किसने जीता है तो बेटा जी सेनिस पाला शियो कहां कि रहने वाली है निकारांगुआ कि रहने वाली है मोदी जी अच्छा अरे भाई अब राजनेती मत करो राजनीती मत करो वर्ना फिर मैं नेताओं पर एक बात बोल दूँगा कि ए मेरे प्यारे मत दाता तुम ही हो मेरे भागी विदाता चुनाव बोड में अड़ा हुआ हूँ सीट नहीं निर्दलिय खड़ा हूँ कि जिसे भी तुम अपना लेते हो रंग से राजा बना देते हो अपना वोट मुझे दीजिए रंग से राजा बना दीजिए कि फिर में एलान करता हूं कि अलग कोलोनी बनवाऊंगा और पतवारी को तैसिल दार बनाऊंगा और यहां से राजधानी चला जाऊंगा और पांस साल तक आपकोँ अपना मुझो तक नहीं दिखाऊंंगा ये असली है नेताओं की तो अब आप मुद्दे की बात पीदर आजाओ अपने परस्टों पे कुछ नहीं पड़ा मिस यूनिवर्स परतियोगिता दो हजार तेवीस का बैत्रवा संस्क्रण इसमें आयोजन किया गया अल सालवाडोर देश के अंदर 18 नवंबर को किया गया है अल सालवाडोर देश के अंदर 18 नवंबर को किया जाता है चलिए बेटा जी आज क्लास को हवा हवाई बनाने की बारी ये लाइक आपने इमानदारी से जिसने लाइक ने क्या हो लाइक कर दो भई फिर आगे चलेंगे इमानदारी से लाइक ठोकूँ बैतरवी मिस उनियर्च परतियों गिता में भारत की तरप से भाग लेने वाली कोन थी तो भारत की तरप से भाग लेने वाली कोन थी इसका जवाब दीजी आप तो स्वेता सार्दा का नाम यादखना चंदी गडवाली ये ओ चंदी गडवाली ये स्वेता सार्दा ने भाग लिए इगत्तरवी मिस यूनियस परतियों किता है दो जार बाईस में आर बोनी ग्रेवियल अमेरिका सब्सक्राइब मिस यूनियस परतियों किता दो हजार एक्कीस ओय ओय मुझे तो यहां तक लेके आना था आप लोगों को यहां तक लेके आना था मैंने आप लोगों को तो हरजान कोर संदू भारत की ओय हो आपको पता है हर 15-20 साल में भारत में से एक मिस यूनिवर्स निकल जाती है क्योंकि भारत व्यूटि प्रोडक्ट का इतना बड़ा मार्केट है कर व्यूटि कमपनियों को अपने मार्केट को चलाने के लिए भारत में से किसिना किसी को मिस यूनिवर्स या मिस वर्ड बनाई देते हो आपकि यह बाकी पीछे वाले खरीबते रहे चलती रहblock चलिए आगे बढ़िए मेजिक पिटारा एनिपी 2020 पर आधारित है बहुत इंपोर्टेंट चीज है थोड़ा समल के करना भाईस को जवाब मेजिक पिटारा के बारे में थोड़ा समल के जवाब देना मुद्दे की बाद पर मेजिक पिटारा एनिपी 2020 पर आधारित है धर्मेंद्र परधान द्वारा लोंच किया गया तीन से आठ साल के बच्चों के लिए आई एमपी ये पूरा का पूरा मामला मैं कहीं बार पढ़ा चुका हूं बता चुका हूं कि n c e r t k के द्वारा ऑफ है कि चलिए हैं अब आते हैं ग्रामीन भारत में आरंबिक शिक्षा की इस्तिति रिपोर्ट से कौन प्रस्तूत करता है पहली बात ग्रामीन भारत में आरंबिक इसमें आपसे प्रसंद पूचा जाएगा अना इसमें कहां से कहां तक के बच्चों की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है कहां से कहां तक की तो कक्सा एक से लेकर कक्सा आठ तक के बच्चों की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है पहला प्रसंद यह बन गया और दूसरा प् मिनिश्ट्री के द्वारा ये रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है यानि कि शिक्सा मंत्राले के द्वारा ये रिपोर्ट दी जाती है यह एक और इंपोर्टेंट बिंदू आपके लिए हो गया अभी तो पार्टी सुरू यह लगा दो क्लास को भाई जैकारे के साथ मैं आगे इतना प्यारा सांदार सा सवाल बनता है आप लोगों के यहां पर भारत के पहले कारबन न्यूट्रल गाउं के रूप में किस गाउं को विक्षित किया जाएगा तो आप मुझे जवाब दे सकते हैं तो भिवंडी तालुका तो सीधा परशन पूछ ले जाएगा भिवंडी तालुका का संबन्द महाराष्ट्रा से है और यहां पर ऐसा क्या किया जा रहा है कारबन न्यूट्रल गाउं के रूप में विक्षित किया जा रहा है चलू आगे में अरे कोईला समझ पारे हो ना आप साबास पेठा साबास आज क्लास 400 पार पहुंचा दो वोइस बहुत क यक्तिक आउठ गाट न कहां किया गया है पहली बाद भारत की सबसे बड़ी नीची रेलवे अचलिक आउठ गाटन कहां किया गया है तो है कि बहुत मत्तुपूर्ण है बाई तो क्या है कोड कल टेलंगाना कोड कल टेलंगाना जल्दी से बता दो बाई टेलंगाना की राजधानी कौन सी है राजधानी कौन सी है तेलंगाना की जल्दी जवाब दे दीजेगा बिना समय खपाए और हेद्राबाद से अलग हुआ है तो हेद्राबाद की नई राजधानी का नाम बता दो भाई हेद्राबाद की नई राजधानी और तेलंगाना की राजधानी का नाम जल्दी बताओ फ कि आंद्रपर्देश और तेलंगाना की राजदानी बताते चलिए स्याबास बेटा स्याबास बहुत बढ़िया नेक्स्ट आरंबिक स्तरफर शीखने के परिणाम में सुधार करने के लिए शिक्षा मंत्रा लेने निष्टा कौन सा निष्टा वेरी इंपोटेंट है इसकूल परमुकुकूं और शिक्षकूं के लिए राश्ट्रिय पहल समग्र उन्नति निष्टा क्या है निष्टा बहुत इंपोटेंट बात है निष्टा के बारे में तो आपसे पूछेगा हाँ बेटा विल्कुल अमरावती है और हेदराबाद तो निष्टा का संबन किस्से है तो पहली बात निष्टा का संबन किस्से आरंबिक स्तरपर सीखने के परिए प्रात्मिक अगर पूछ लेगा तो आपके सामने निष्टा की फुल फॉर्म जरूर याद कर लेना बेटा जी हो सकता फुल फॉर्म से भी अपकी बार कोई ना कोई प्रसंट टपक जाए यहां से भी कोई ना कोई प्रसंट आप लोगों के लिए बन जाए तो चलो भाई आगे किसी सहर में पूर्वत्तर का पहला आई जो आना आई स्टापीत किया गया है जिसका उद्गाटन पीम मोधी ने किया एम्प्स बताओ भाई पूर्वत्तर का एम्प्स वेर इंपोर्ट पूर्वत्तर का पहला एम्प्स और अगर 400 पहुंचाते हो तो कल आपके लिए इतनी सांदार जानदार जबर्दस्त क्लास लेकर आऊंगा इतने सांदार चीजु का मिश्लेनियस करके लेकर आऊंगा का मज़ा आजाएगा आपको सबके नाम बहुत यूनिक है तो मैं यूनिक ही लेकर चल रहा हूं तो गुवा हटी आपका अशम अशम अच्छा पूर्वत्तर के अंदर मेरे प्यारे बच्चू सेवन सिस्टर आती सेवन सिस्टर सेवन सिस्टर उन सेवन सिस्टर का वन ब्रदर कोन सा है एक भाई किसे कहते हैं जल्दी कमेंट वोक्स पे छोड़ दीजे जवाब बढ़ जाई आगे भारतिये ओलंपिक संग की पहली मैला अद्यक्ष कोन बनी है बहुत प्यारा सवाल पूछा याप भारतिये ओलंपिक संग की पहली मैला अद्यक्ष किसे बनाया गया है वेरी वेरी इंपोर्टेंट तो आप इसका जवाब दे दीजे मुझे भारतिये ओलंपिक संग की पीटी उसा उडन परी उडन परी गोल्डन गर्ल पीटी उसा एथलेटिक पीटी उसा याद रख लेना नेक्स्ट पीटी उसा का संबन्द भारत के केरल राज्य से है कहां की रहने वाली है भारत के केरल से संबन्दित है पीटी उसा इनका प्योतित एक्सप्रेक्स उपनाम से भी जाना जाता है पीटी उसा, उडन परी, बिल्कुल उडन परी है बेटाजी ये, बहुत जोरदार महिला है कोई बात नहीं है, मेरे प्यारे बच्चे, ये जो बीच में जितनी परियोजनाएं करवा रहा हूं, ये एजूकेशन से सम्मंधिती तो करवा रहा हूं इनका सम्मंध किस्से है, फिर आप बता दो मुझे, साड़े 300 प्लस लाइव चल रहे हो, लाइक देख लो, रखो रेकार जे पर हाथ अगर आपको लगता है, लाइक करना चाहिए, तो कर दो लाइक एक बार, समय हो चुका है, मेरे पास 7-8 मेंट का टाइम ओर है, तो जल्दी कर दीजिए, तो सितारे प्रियोजना, सितारे प्रियोजना, भारत, सरकार एंवं विश्व बेंक मन, शिक्षा, और शिक्षा मनत्राले, द्वारा, छे राज्यु में लौंज किया गया, कहा कहा किया गया है, हिए माचल परतेश, राजस्तान, महाराष्ट्रा, मद्दे पर्देश, केरला यहां पर बेटाजी और ओडिसा तो इन सभी जगों पर क्या कौन सा सितारे प्रियोजना आरंब की गई है स्टार, शिक्षन को सुधर्ड बनाने के लिए ले भाई शिक्षन को सुधर्ड बनाने के लिए राज्यों के लिए NEP 2020 और परिणाम शिक्षाना इसके लिए सारे के सारे मिक्सलियनियस क्यूसंस लेके आ रहा हूं बेटा जी क्या चीह आपको ब्रिक्स शिकर सम्मेलन 2023 की मेजबानी कि इस देश ने की थी ब्रिक्स फिर बात करेंगे इसके बारे में शिकर सम्मेलन की मेजबानी 2023 में करने वाला देश कौनसा है कौनसा है बताओ भाई कौनसा है तो सर साउथ एफ्रीका इस रराइटा अन्षिर Next ब्रिक्स अब मैं समझा देता हूं सोलवे ब्रिक्स सिकर सम्मेलन 2,023 चौविस कहा होने वाला है रूसमें वैरी वैरी इंपोर्टेंट लगाने ला भाई अग्ला सिकर सम्मेलन वाव होगा एक जनवरी 2023 को ब्रिक्स के 6 नए सदेश्य देशु को सामिल करने का फेसला लिया गया 23 में 24 में इनको इवे कौन कौन है अर्जेंटीना, साउधी अरब, UAE, मिश्र, इथोपिया और इरान ये बेटा जी कुछ देश है ठीक है बेटा, दो बार, एक बार ओ, लाइक कर दे, दो बार से पार नहीं पड़ेगी, तीन बार कर किस राज्ये में जानवरू के लिए भारत की पहली मोबाइल, IVF लेब शुरू की गई है बहुत प्यारा है, बहुत अच्छा क्यूशन है जानवरू के लिए कहां शुरू किया गया है गुजरात, बाइब्रेट गुजरात निपुल भारत मिशन आजवबाई निपुल भारत मिशन में NEP 2020 आधारित कक्सा 3 तक कक्सा 3 तक 3 से 9 वरस तक इंपोर्टेंट चीज को याद रखना भाई पढ़ने और लिखने की बुन्यादी दक्स्ता क्या है? निपुल निपुन समझने और संख्यात्मक्ता के साथ पढ़ने और दक्स्ता के लिए राष्ट्रिये पहल है क्या है भाई? राष्टिये पहल है निपुल इसे भी याद रखना बढ़ो आगे सयुक्त राष्ट विश्व परियाटन संगठन ने किस भारतिये गाउं को दुनिया का सर्वस्रेष्ट परियाटन गाउं घोशित किया है? कौन से भारतिये गाउं को दुनिया का सर्वस्रेष्ट परियाटन गाउं घोशित कर दिया? तो क्या जबाब दोगे बेटा जी? सर जी उस गाउं का नाम है धोरडो गुजरात कच्खे अंदर धोरडो गुजरात कच्खा वो गाउं है इसे भी आप याद रखेंगे स्यावास बेटा निपुन हाँ बेटा जी? चलिए Next सेन्य संगठन नाटो का 31 सदस्य देश कोन है? सेन्य संगठन नाटो का 31 सदस्य देश कोन सा है? नाटो का 31 हम बेटा जी पहूंच चुके हैं पौने 400 पार लगा दो एक बार भाई 400 का डंका आज मजा आ जाना चीए सवास बेटा बहुत बढ़िया तो फिल्लेंड इसका सही जवाब है, राइट आंसर क्या है, फिल्लेंड आपका राइट आंसर है, बस पहुंच गए हम, बस पहुंच गए, कुछी समय और बाकी है, नाटो, उत्री अंटाल्टिक संधी संगठन, इसका मुख्याले जरूर याद रखना, ब्रुशेल्स में है बेल्जियम के अंदर, बेल्जियम ब्रुशेल के अंदर इसका मुख्याले इस्तित है, बहुत प्यारा, सांदार, फिल्लेंड इसका नया सदस्य बन गया, आगया जाहिए, नेस्टनल केरिकोरूम फ्रेमवर्क, राष्टिये, फ्रेम, मतलब काम करता है, अब देख लेते ह सब्सक्राइब, तो NCF 2022 के आधार पर, शिक्षा मंत्राले और D प्रदीनन इससे समझ देख, NEP 2020 पर आधारित है, NCF 25 की थीम, विद्धाले शिक्षा, शिक्षक की और प्रोड शिक्षा, विद्धाले शिक्षा, शिक्षक की शिक्षा और प्रोड शिक्षा, इसे आप बातु पर चर्चा कर रहे हैं बढ़ाओ बेट आगे बढ़ाओ ग्लास को एक बार लास्ट अंतराष्टिक ग्रीन एपल अवार्ड दो जार तेवीश जीतने वाले भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया इतने परसंद करवादी आप सोच भी नहीं सकते हो भाई अंतराष्टिक ग्रीन एपल अवार्ड चार्चों के लगबग लाइव पहुंच गया है आपके लाइक की संक्या देख लो भाई जीतने वाला पहला भारत का राज्य कौन बन गया है तेलंगाना इस राइट अंस्वर तो सही जवाब क्या आपका तेलंगाना आपका सही जव ठी इस पुस्तक को लिखने वाला वेक्ति कौन है जल्दी से बता दीजिए एक बार श्यावास बेटा बहुत बढ़िया तो इसका जो राइट अंसर है पी-एस-श्रिधरन-पिल्लई पी-एस-चीद्रन-पिल्लई इस राइट आंस्वर बस अगले पांच मिनट में आपक के हवाले सातियों चलते हैं आगे बढ़ते हैं कि आरके सडमुक सेटी स्वतंतर भारत के पहले विद्ट मंत्री थे का पुह गेंदृ मंत्री प्यूज गोईल ने आरके सडमुक सेटी की परतिमा का अनावरन कहां पर किया है तो आपको इसका मालूमात होना चीए एक चक्के क प्रतिमा का आवरण किया गया है बलदेव चाहर जैस्री तेजाजी मारा प्रतिमा के पहले वित्तमंत्री थे इस बिंदू को भी याद रखना हूं चले बढ़ते आगे किस राज्य में अंबेटकर साथ की भारत की सबसे उंची प्रतिमा इस्तापित की गई है कौन से राज्य में सबस्ट बेटा बहुत बढ़िया अब बीयार अंबेटकर साथ की बहुत उंची प्रतिमा कौन से राज्य में इस्तापित की गई है जल्दी से आप लोगों का जवाब आजाना चीए तो सर ये तेलंगाना राज्य के अंदर डॉक्टर बीयार अंबेटकर की सबसे उंची प्रतिमा आप लगाई गई है हां जी कि चलिए बढ़ जयाए आगे आगला क्या क्टी करह में आरंबिक सिक्षा का सारू भूमी करण वह किए बहुत इंपोर्टेंट कि कोन में भी सिक्षा ऐम कर्णार यानि कि आपकी आरंसार भूमी करण करना चो पिन सर्व शिक्षा अभियान 2001 सर्व शिक्षा अभियान 2001 वेर इंपोर्टेंट बहुत मत्वपूर अब छैसे लेकर 14 वर्ष छैसे लेकर 14 वर्ष की आयू के बच्चु के लिए है चलिए अब क्लास को विराम देने का समय आने वाला है बस कुछ ओर अमपेज देख लेते हैं चुनाव यूक का नया new national a you know किसे बनाया गया एक बहुत अच्छे लेवल का एक लाकार है उनका नाम आपने सुनाओगा नाम है राजकुमार राव इन्होंने बहुत अच्छी अच्छी सामाजिक मैसेज देने वाली मुवीज बनाई है और इनका नाम आप जानते हैं तो राजकुमार राव आपका सही जबाप रहने वाल है चलिए किस एक्टर्स को दादा साफ फाल के वाड़ 2023 के लिए चुना गया है बहुत खुबसूरत मैला है इस उमर में बहुत खुबसूरत दिखती है पहली बात तो बताओ दादा साफ फाल के पुरुषकार किसे दिया जाता है जो लगबग 40-50 साल तक सनीमा जगत में जो योगदान देता है पैचान बनाता है उसको मैं ठीक हूँ बेटा गीता एकदम से बढ़िया हूँ उसे यह अवार्ड दिया जाता है और वहीदा रहमान इसका राइट अंसर है चलिए अगला देखते हैं इविद्या कार्यक्रम के बारे में बात करते इविद्या कार्यक्र इविद्या कार्यक्रम डिजिटल सिक्सा के लिए एक क्लास एक टीवी चैनल का अंसर है आज की इस क्लास को में बेटा जी यहीं पर विराम देता हूँ तो बेटा आज हिंदी वाले सर किसी कारण वस अनुपस्तित है तो आप लोग इससे आगे वाली जो क्लास है उसमें जुड़ना ना भूले हाँ अभी जो चार बज़े क्लास उससे जुड़ना ना भूले हिंदी वाले सर चुट्टी पर तो थैंक्यू सो मज जै हिंद जै क्लास हूं